Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
Srinagar airport के पास गोगो हम्बमा में बीएसएफ के कैंप पर आज सुबह करीब चार बजे आतंकियों ने हमला कर दिया। हालांकि सुरक्षा बल ने मुस्तैदी दिखाते हुए दो आतंकियों को ढेर कर दिया, लेकिन इस हमले में एक बीएसएफ जवान शहीद हो गया। आतंकियों के को मारने के लिए जवानों ने रॉकेट लॉन्चर का इस्तेमाल किया। बताया जा रहा है कि एक आतंकी अब भी बीएसएफ कैंप में छिपा हुआ है, जिसे सुरक्षा बलों की मुठभेड़ जारी है।
ज़बरदस्त फायरिंग शुरू हुई है, जैसा कि आप देख सकते हैं लगातार
फायरिंग हो रही है। आप देख सकते हैं बिल्डिंग को उड़ाया गया और यहाँ पे हर तरफ से अब फायरिंग हो रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आप आवाज़ सुन सकते हैं, लगातार फायरिंग हो रही है और यहाँ अब कह पाना मुश्किल है कितना टाइम लगेगा, लेकिन खूब ये जो है मैं अपने कैमरा से कह दूँ कि आपको दिखाएं माइन्यूट डिटेल्स कहाँ पे है। फौजी जवान जो है वो बिल्कुल आमने सामने है इस बिल्डिंग के, और इसी यही एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक है जहाँ पे बताया जा रहा है कि अभी एक फिदाइन जो है वो इसमें छुपा है और उसे मारने की कोशिश इस वक्त कर रही है फौज, क्योंकि दो फिदाइन जो है पहले ही मारे गए हैं।
श्रीनगर में बीएसएफ के जिस कैंप पर हमला हुआ है वो एक सौ बयासी बटालियन का है। ये कैंप श्रीनगर एयरपोर्ट के करीब है। हमले के बाद एयरपोर्ट के इलाके को सील कर दिया गया है और गो एयर की उड़ानों को रद्द कर दिया गया है। इस हमले की जिम्मेदारी जैश ए मोहम्मद ने ली है।
चूंकि एयरपोर्ट को सील कर दिया गया है और पैसेंजर्स जो हैं काफ़ी मुश्किल में आ गए हैं। यहाँ पे सबसे पहले पैसेंजर से बात करेंगे। आप हमें बताइए कौन सी फ़्लाइट थी और क्या कुछ आपको कहा गया?
हमारी सेवन फोर्टी फाइव की फ़्लाइट थी और अभी मैसेज आया मेरे पास कि वो रीस्केड्यूल हो गया है, I think eight forty five के लिए। अब I am not very much sure कि मतलब वो आएगा भी कि नहीं आएगा, मे बी कैंसिल भी हो सकता है।
यहाँ आप एयरपोर्ट के बाहर ही हैं अभी?
हाँ, एयरपोर्ट के बाहर ही हम लोग खड़े हुए हैं।
आप बताइए कि कहाँ जाना था और क्या कुछ कहा गया?
हाँ सर, दिल्ली जाना था। हम लोग ये जैसे ही होटल से निकले तो हम लोगों को पुलिस वालों ने बीच में ही बताया कि यहाँ पे एनकाउंटर चल रहा है, चार से पांच आतंकवादी अंदर घुसे हुए हैं, तो इसलिए ना जाया जाए क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सेंसिटिव भी एरिया है। आ, तो इसी वजह से उन्होंने कहा कि आगे जाके आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा, जब तक ये सारा कुछ क्लियर नहीं हो जाता हमको वेट करना ही पड़ेगा यहाँ पे।
श्रीनगर में बीएसएफ कैंप पर आतंकी हमले के बाद गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने अहम बैठक बुलाई है। बैठक में गृह सचिव, आईबी चीफ और रॉ चीफ शामिल हैं। बैठक में सुरक्षा की समीक्षा की जाएगी। वहीं आतंकियों के इस हमले की रक्षा विशेषज्ञों ने कड़े शब्दों में निंदा की है। कांग्रेस ने आतंकी हमले को केंद्र सरकार की विफलता बताया है।
सिक्योरिटी फोर्सेस काफ़ी अलर्ट थी। बहुत सतर्कता बढ़ती जा बढ़ती जा रही है, क्योंकि फिदायीन हमले को उसको ख़त्म करने के लिए बहुत होशियारी समझदारी से काम करना पड़ता है।
तो प्रधानमंत्री जी को इस बात पर बहुत गंभीरता से सोचना चाहिए आ, कि जो उन्होंने आ, छाती ठोक ठोक के सर्जिकल स्ट्राइक का दावा किया था, उससे भारत की जो आंतरिक सुरक्षा है, भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा है, वो मजबूत हुई है कि वो कमजोर हुई है।
गुरमीत राम रहीम की करीबी हनीप्रीत आज पंचकुला पुलिस के सामने सरेंडर कर सकती है। हनीप्रीत के करीबियों ने बताया है कि अब पुलिस से भागने की बजाय वो सरेंडर करना चाहती है। हनीप्रीत ने राम रहीम के साथ रिश्तों पर भी सफाई दी है। हनीप्रीत के मुताबिक उनके रिश्तों को गलत तरीके से पेश किया गया है। साथ ही उन्होंने हिंसा फैलाने के आरोप को भी सिरे से खारिज कर दिया है। हनीप्रीत ने फरार होने की वजह डर बताया और कहा कि वो नेपाल में नहीं बल्कि अपने ही देश में थी। राम रहीम की सजा के ऐलान के बाद से हनीप्रीत पिछले अड़तीस दिनों से फरार चल रही है और उस पर हिंसा फैलाने का केस दर्ज है।
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि जिस तरीके से उन्होंने प्रोजेक्ट वहां पर किया है, यदि वो पुलिस के सामने आ जाए तो निश्चित तौर पर सही तरीके से हम भी वही जांच करेंगे।
हनीप्रीत कहां सरेंडर करेगी, इसको लेकर लगातार सस्पेंस बना हुआ है। पंचकुला पुलिस को जानकारी दी गई है हनीप्रीत के करीबियों की तरफ से कि वो सरेंडर करना चाहती है, लेकिन क्या वो पुलिस के सामने सरेंडर करेगी या फिर पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के सामने, ये फिलहाल साफ नहीं है। मैं इस वक्त पंचकुला पुलिस कमिश्नर के दफ्तर के बाहर मौजूद हूं और यहां पर भी काफ़ी हलचल है, गहमा गहमी है। ऐसी भी आशंका है कि हनीप्रीत यहां पर सरेंडर कर सकती है। इसके लिए यहां पर जो पुलिस फोर्स है उसको अलर्ट रखा गया है।
अमेरिका की एफ बी आई ने आतंकी संगठन आईसिस के उस बयान को खारिज कर दिया है जिसमें उसने लास वेगास में हुए हमले की जिम्मेदारी ली थी। आईसिस ने कहा था कि हमलावर उसका सिपाही है, लेकिन एफ बी आई ने इसे गलत बताया। पुलिस के मुताबिक चौसठ साल का हमलावर स्टीफन पैडॉक नेवादा का रहने वाला था। वो होटल मैंडले बे की बत्तीसवीं मंजिल से गोलीबारी कर रहा था। बाद में उसने खुद को भी गोली मार ली। इस हमले में उनसठ लोगों की मौत हो गई, जबकि चार सौ से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। हमलावर के कमरे से भारी मात्रा में हथियार भी बरामद किए गए। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने इस हमले को हैवानियत बताया। ट्रंप बुधवार को लास वेगास में मौका वारदात का दौरा भी करेंगे।
A gunman opened fire on a large crowd at a country music concert in Las Vegas, Nevada. He brutally murdered more than fifty people. It was an act of pure evil.
Las Vegas में हमले पर एफ बी आई ने कहा है कि हमलावर स्टीफन पैडॉक के पिता बेंजामिन हॉस्किंस पैडॉक बैंक लुटेरा था, जो एफ बी आई की मोस्ट वांटेड लिस्ट में शामिल था। एफ बी आई की दस जून उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर पांच मई उन्नीस सौ सतहत्तर तक जारी मोस्ट वांटेड लिस्ट में पैडॉक के पिता शामिल था। इस लिस्ट में उसके कई नामों का जिक्र भी था।
hyderabad में बीती रात से बारिश हो रही है, जिसकी वजह से कई इलाकों में पानी भर गया है। लोगों को घर से बाहर निकलने में काफी दिक्कत आ रही है। जगह जगह गाड़ियां फंस गई हैं, लोगों के घरों में भी पानी घुस गया है। मौसम विभाग ने लोगों से घर से बाहर निकलने न निकलने की अपील की है। केरल में बीजेपी कार्यकर्ताओं की हत्या के विरोध में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह आज यहां पैदल मार्च करेंगे। केरल की वामपंथी सरकार के खिलाफ अमित शाह के मार्च को जन सुरक्षा यात्रा का नाम दिया गया है। ये जन सुरक्षा यात्रा मुख्यमंत्री पिनराई विजयन के शहर पयानूर से शुरू होगी और पंद्रह दिन बाद सत्रह अक्टूबर को तिरुवनंतपुरम में खत्म होगी। बीजेपी नेता राम माधव ने इसे लोकतंत्र बनाम हिंसा तंत्र की लड़ाई करार दिया है।
बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह दिल्ली से सत्ताईस सौ किलोमीटर दूर केरल के पिनराई इलाके में रहेंगे। केरल, जिसमें बीजेपी पिछले काफी कई दिनों से ये कोशिश कर रही है कि वो एक बड़ी राजनीतिक यहाँ पर उसकी हैसियत बने, लेफ्ट को चुनौती दे रही है उसी के मान में, और इसीलिए जन रक्षा यात्रा बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह तीन दिनों तक यहाँ पर करेंगे। आज, कल और परसों। वैसे तो ये कार्यक्रम सत्रह अक्टूबर तक बीजेपी का चलेगा प्रदेश भर में, लेकिन बीजेपी अध्यक्ष तीन दिनों तक यहीं पर रहेंगे केरल के पिनराई इलाके में। इस क्षेत्र की इसलिए भी महत्ता बढ़ जाती है क्योंकि ये मुख्यमंत्री का गृह जिला है। केरल के मुख्यमंत्री के इलाके में आकर के उन्हें चुनौती देने की कोशिश एक तरह से कहा जा सकता है कि की जा रही है, क्योंकि बीजेपी पिछले काफ़ी दिनों से इस चीज़ की कोशिश में थी कि लेफ्ट को उसकी मान में, आखिरी किला इसे कहा जाता है केरल को लेफ्ट का, इसको उसके किले में आकर के मात दी जाए। एक बड़ी कोशिश की है और अमित शाह तीन दिनों तक यहीं पर रहेंगे।
आर एस एस प्रमुख मोहन भागवत आज पश्चिम बंगाल में साइंस सिटी सभागार में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। सिस्टर निवेदिता की एक सौ पचासवीं जन्म वर्षिका के मौके पर यह कार्यक्रम हो रहा है। मोहन भागवत के इस कार्यक्रम को लेकर पहले विवाद खड़ा हो गया था। सिस्टर निवेदिता मिशन ट्रस्ट ने भागवत के कार्यक्रम को लेकर महाजाति सदन से अनुमति मांगी थी, लेकिन महाजाति सदन ने मरम्मत के कारणों का हवाला देकर अनुमति देने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद आर एस एस और ममता सरकार आमने सामने आ गए थे। अभिनेता प्रकाश राज ने पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या के विरोध में राष्ट्रीय पुरस्कार लौटाने की खबरों को सिरे से खारिज कर दिया। प्रकाश राज ने ट्वीट करके एक वीडियो जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो मूर्ख नहीं है कि राष्ट्रीय पुरस्कार को लौटाएंगे। दरअसल एक कार्यक्रम में अभिनेता प्रकाश राज ने पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री मोदी पर तंज कसा था। प्रकाश राज ने प्रधानमंत्री मोदी को खुद से बड़ा अभिनेता बताया था, जिस पर बीजेपी नेताओं ने कहा था कि अवार्ड वापसी करने वालों की वापसी हो गई है।
छात्राओं पर लाठीचार्ज के कारण विवादों में घिरे बी एच यू के कुलपति जी सी त्रिपाठी अचानक अनिश्चितकालीन छुट्टी पर चले गए हैं। तेईस सितंबर से बंद बी एच यू आज खुल गया, लेकिन उससे पहले ही निजी कारणों का हवाला देकर कुलपति छुट्टी पर चले गए। बी एच यू के दोबारा खुलने पर हॉस्टल खाली करने के बाद घर आए छात्र वापस आ गए हैं। बी एच यू में पूरा बवाल छेड़खानी के विरोध में हुआ था, जिसके बाद धरने पर बैठी छात्राओं पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया था।
हमारी अब जो मांगे सुनी जा रही है वो अगर पहले सुन ली जाती तो बहुत बेहतर होता, लेकिन ठीक है, देर है दुरुस्त है, अभी सुन ली जा रही है तो अच्छा है।
प्रोटेस्ट हुआ है तो किसी कारणवश हुआ है। महिला सुरक्षा के साथ क्या कहते हैं कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सी सी टी वी वगैरह भी इंस्टॉल कर दिए गए हैं।
मेट्रो किराए में बढ़ोतरी को लेकर आम आदमी पार्टी के विधायकों का दल ने डी एम आर सी के एम डी मंगू सिंह से मुलाकात की। आम आदमी पार्टी ने मांग की है कि मेट्रो का किराया फिर से न बढ़ाया जाए। इससे पहले सी एम केजरीवाल मेट्रो किराए को लेकर डी एम आर सी और केंद्र सरकार को चिट्ठी लिख चुके हैं, लेकिन डी एम आर सी ने साफ कर दिया है कि मेट्रो घाटे में है, इसलिए किराया बढ़ाना जरूरी है। दिल्ली के आजादपुर मेट्रो स्टेशन पर सी I S F के जवान ने फायरिंग कर दी। टिकट काउंटर पर दो लोगों के बीच में झगड़ा हो गया। इस दौरान आदमी ने फोन कर कुछ लोगों को मेट्रो स्टेशन पर बुला लिया। करीब चालीस की संख्या में आए लोगों ने मारपीट शुरू कर दी। जब पुलिस के जवान ने उन्हें रोकना चाहा तो उसकी भी पिटाई कर डाली। बी जे पी नेता राम माधव ने news eighteen India को दिए इंटरव्यू में कहा है कि हुर्रियत अगर उनसे बातचीत करना चाहती है तो उन्हें खुद आगे आना होगा। इस बारे में संबंधित लोग विचार करेंगे और राज्य सरकार के दरवाजे सबके लिए खुले हैं। केंद्र ने राष्ट्रपति के आदेश से अन्य पिछड़ा वर्ग में आने वाली जातियों के वर्गीकरण के लिए एक आयोग का गठन किया है। आयोग के अध्यक्ष दिल्ली उच्च न्यायालय की पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस जी रोहिणी हैं, जो इस साल सेवानिवृत्त हो रही हैं। आयोग की रिपोर्ट के आधार पर सरकार अन्य पिछड़ा वर्ग में शामिल सभी जातियों को आरक्षण का एक जैसा फायदा पहुंचाने के तरीके पर विचार करेगी। मध्य प्रदेश में दाल चोरी के आरोप में दलित की पीट पीट कर हत्या करने का मामला सामने आया है। घटना गुना जिले के महखान गांव की है, जहां नीलम नाम के आदमी पर दाल की बोरी चुराने का आरोप लगा था। फेसबुक के सी ई ओ मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक पर एक पोस्ट के जरिए माफी मांगी है। यहूदी कैलेंडर के सबसे पवित्र दिन योम किप्पुर के मौके पर जुकरबर्ग ने ये पोस्ट किया। उन्होंने अपनी पोस्ट में लिखा है कि फेसबुक का इस्तेमाल लोगों को पास लाने के बजाय बांटने के लिए किया गया है। फिल्म पद्मावती में दीपिका पादुकोण और शाहिद कपूर के बाद रणवीर सिंह का लुक सामने आया है। रणवीर सिंह फिल्म में अलाउद्दीन खिलजी के किरदार में नजर आएंगे। अलाउद्दीन के लुक में रणवीर बेहद खौफनाक नजर आ रहे हैं।